Hi friends, welcome to my channel. और आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ party and wedding hair style. ये एक स्पेशल ओकेशन में आप कुछ डिफरेंट सा hair style ढूंढ रहे हैं और यहाँ पर मैं बन बनाने वाली हूँ। जूड़ा अगर बनाना पसंद है आपको तो आप इस तरह से बना सकते हैं। और hair style अच्छा लगे, लुक अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक करना ना भूलें। तो चलिए स्टार्ट करती हूँ वीडियो। तो सबसे पहले फ्रेंड मैंने अपने बालों को अच्छे से कोम किया है और आधे बालों का सेक्शन मैंने यहाँ पर सेपरेट करके एक पोनीटेल सिक्योर करी है। पोनीटेल के लिए जो रबर बैंड लिया है थोड़ा सा मोटा वाला लिया है मैंने यहाँ पर, बहुत मोटा नहीं, थोड़ा मोटा लेना है। और उसके बाद पोनीटेल को आगे की तरफ फ्लिप करना है और एक क्लचर से सिक्योर कर लेना है ताकि ये बाल पीछे ना आए और आराम से hair style बना सकें। नाउ अब मैं ले रही हूँ donut bun. ये जो मीडियम साइज़ का donut bun मैंने लिया है, अगर आपको जूड़ा थोड़ा छोटा चाहिए तो यहाँ पर छोटा साइज़ का donut bun ले सकते हैं। ये अलग-अलग साइज़ के आते हैं donut bun. और इस donut bun को मैंने ये जो रबर बैंड थी वहाँ पर इस तरह से बीच में डाल के सिक्योर किया है और अच्छे से पिन लगानी है ताकि ये donut bun खिसके ना, hair style ताकि बहुत जल्दी ख़राब ना हो जाए। तो इसको बहुत ही अच्छे से सिक्योर करना है। चारों तरफ मैंने यहाँ पर you pin और बॉबी पिन भी एक दो यूज़ करी है और अच्छे से सिक्योर कर लिया है। ये जूड़ा बनता है, काफ़ी बड़ा बनेगा और अगर आपके बाल मीडियम टू लॉन्ग हेयर है तो बहुत ही आसानी से बन जाएगा। तो donut bun देखिए अच्छे से सिक्योर कर लिया मैंने। उसके बाद जो क्लचर से बाल आगे ऊपर की साइड पे सिक्योर किए थे, सेपरेट किए थे, उसको फिर से पीछे की साइड पे लेके आना है एंड अच्छे से बालों को फैलाना है ताकि जो donut bun है वो पूरा कवर हो जाए बालों से। तो मैंने यहाँ पर कोम की हेल्प से पूरे बालों को स्मूथ किया है ताकि जो hair style neat and clean बन सके। अच्छे से पूरा देखिए बाल अच्छे से कवर हो जाएंगे। उसके बाद जितने जुड़ा जितना donut bun का साइज़ है उसके बाद बचे हुए बालों में इस तरह से पतली वाली जो छोटी वाली ब्लैक रबर बैंड है वो मैंने यूज़ करी है और लगा ली है। अब बालों को देखना है कि अच्छे से फैल गए हैं, donut bun कहीं से दिखना नहीं चाहिए। और जितने भी रबर बैंड लगाने के बाद बाल बचे हैं उसको अंदर इस तरह से रैप करना है और रैप करने के बाद पिन से सिक्योर कर देना है ताकि जो बाल हमने रैप करके अंदर डाले हैं वो निकले ना। तो यहाँ पर मैंने you pin की हेल्प से पूरा जो बाल है उनको सिक्योर कर लिया है। तो ये जो जूड़ा है फर्स्ट स्टेप जो ऑलमोस्ट बोले hair style का कंप्लीट हो चुका है। अब जितने भी बाल बचे हुए हैं उनको दो पार्ट में डिवाइड करना है कुछ इस तरह से और इसको लपेटना है जूड़े पे। तो सीधे सीधे नहीं, थोड़ा क्रॉस यानी एक्स बनाते हुए बालों को लपेटना है और पिन से सिक्योर कर लेना है। अब देख सकते हैं मैंने किस तरह से बालों को रैप किया है और बिल्कुल ट्विस्ट नहीं करना है, बालों को स्मूथ करते हुए फैलाते हुए ही लपेटना है ताकि जूड़े का जो शेप फाइनल आता है वो बहुत ही अच्छा आता है। इस तरह से फैलाते हुए बालों को लपेटेंगे तो।
एंड uh, लपेटने के बाद विदाउट डेकोरेशन ये भी बहुत अच्छा लगता है बिकॉज़ इतना बड़ा जुड़ा है नीट एंड क्लीन बनता है। uh, बस थोड़ा सा ईजिली बन भी जाता है। तो इसको डेकोरेट करेंगे तो और ज़्यादा अच्छा लगेगा। तो मैं यहाँ इस तरह से डेकोरेट कर रही हूँ। तो पहले विदाउट डेकोरेशन में कुछ इस तरह से लग रहा है, देखिए काफ़ी बड़ा जुड़ा है ये। अगर आप डेकोरेट करें तो अपने अकॉर्डिंग भी कर सकते हैं। मैं इस तरह से डेकोरेट कर रही हूँ, सिंपल तरीके से बीट्स यहाँ पर लगा ले रही हूँ। अब इसमें गजरा लगा सकते हैं या फिर कुछ और एसेसरीज हो आपके पास तो वो लगा सकते हैं। और बहुत ही सुंदर लगता है, सिर पे पल्लू वगैरह रख रहे हैं तो भी ये स्टाइल बन सकता है। तो साड़ी और लहंगे के लिए काफ़ी अच्छा hair style है। तो यह है कंप्लीट लुक, आप देख सकते हैं। और ये कंप्लीट लुक hair style थोड़ा सा भी अच्छा लगा हो तो लाइक करना, शेयर करना एंड सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करिएगा। Thanks for watching, मिलती हूँ नए वीडियो में। Bye bye.